दोस्तों, आप देख रहे हैं BABA Darshan news. Baba Darshan news से मैं एनामुल्ला खां। मेयर काजल कुमारी के प्रतिनिधि विवेक कुमार उर्फ डब्लू ने गंभीर आरोप लगाया है और नगर आयुक्त को आड़े हाथों लिया है। उनका कहना है कि शहर के हम लोग नौकर हैं, हम लोगों को जनप्रतिनिधियों ने चुना है, हम लोग SASARAM के नगर को किस तरीके से चमकाएं इस पर इन लोगों का ध्यान है, लेकिन नगर आयुक्त इस पर थोड़ा भी ध्यान नहीं दे रहे हैं।
इस चीज को नौकर मिल करके जनता के लिए कुछ किया जाए, लेकिन इनको ईगो की है कि मैं एक आईएएस अधिकारी हूं, इस तरीके का इनका बयान आता है। वार्ड पार्षद इनसे मिलने जाते हैं तो 2-2 घंटे 3-3 घंटे वेट कराते हैं और बदतमीजी से बात करते हैं और कभी मिलते हैं। दरअसल देखिए, यहाँ हंगामा होने के बाद बहुत से पदाधिकारियों का और ख़ास करके कुछ ऐसे वरीय पदाधिकारी जो हमारे पास मैसेज भिजवाए कि एक बार बैठ करके बातचीत होनी चाहिए, तो हमें लगा कि हाँ, SASARAM के हित में, SASARAM की जनता के लिए और सभी वार्ड पार्षदों की सहमति से हम लोग एक बार प्रोटोकॉल, मेयर मैडम का एक प्रोटोकॉल है, मेयर शहर की प्रथम महिला होती हैं, अपना प्रोटोकॉल तोड़ करके वहाँ पे जब जैसे ही डीएम कार्यालय में पहुँचे हम लोग, हम सभी वार्ड पार्षद, तो जैसे ही पहुँचे तो वहाँ पे जो अभी प्रभारी डीएम हैं शेखर आनंद जी, उनका बहुत ही अपमानित बोल था कि ये अपना नगर निगम का ऑफिस नहीं समझिए और यहाँ थोड़े सलीके से, तो ये बहुत अपमानित लगा कि एक तरीके से एक तरफ आप मेयर को बुलाते हैं, उप मेयर को बुलाते हैं, वार्ड पार्षद को बुलाते हैं और बुला करके अपमानित करते हैं, तो कहीं ना कहीं इसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है। इन लोगों को शहर की उन्नति से कोई इन लोगों को वास्ता नहीं है। कल के बारिश में आपको देख रहे होंगे कि शहर की क्या स्थिति बनी हुई है और नगर आयुक्त महोदय वो उनको अपने 5 स्टार ऑफिस से, 5 स्टार गाड़ी से फुर्सत ही नहीं मिल रहा है कि शहर की आवाम के लिए कुछ करे, शहर के लिए कुछ करे। तो इसकी जितनी भी निंदा की जाए, हमारे कार्य में बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। लगातार हम अपना कार्य करने की कोशिश कर रहे हैं, SASARAM को बदलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे हर कार्य में ये बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। तो इसकी जितनी भी निंदा की जाए बहुत ही ऐसा। मैडम है, उप मेयर मैडम है, वार्ड पार्षद सभी लोग हैं। अब इन लोग बैठक कर रहे हैं, बैठक में जो फैसला लेते हैं। लेकिन हाँ, ये एक चीज़ और कहना चाहते हैं, ये नगर आयुक्त महोदय बिल्कुल ही नहीं चाहते हैं कि SASARAM की सूरत और सीरत बदले और शहर के लिए लाया है, जनता ने अपने लिए लाया है। हम जनता के नौकर हैं, आप भी जनता के नौकर हैं और जनता के नौकर और नौकर मिलकर के जनता के लिए कुछ किया जाए। लेकिन इनको ईगो की है कि मैं एक आईएएस अधिकारी हूं, इस तरीके का इनका बयान आता है। वार्ड पार्षद इनसे मिलने जाते हैं तो 2-2 घंटे 3-3 घंटे वेट कराते हैं और बदतमीजी से बात करते हैं और कभी मिलते हैं।
अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकॉन को दबाइए।